कि बिगुर्ण दि नाडी नाडी जोतिश के बारे में थोड़ा समस्थ लेते हैं पहले तो देन वी प्रोसेड टू धी सब्जेक्ट थोड़ा हम जान लेते हैं कि नाडी जोतिश क्या चीजा कैसे काम करती है नाड़ी जोतिश नाड़ी एक बहुत ही जैसे डॉक्टर देखता है नाड़ी की परिक्षा करता है यानि कि हमारे नसों की परिक्षा करता है नसों का अनिलैसिस करता है उससे हमारे बिना टेस्ट के बिना किसी जाज़ परताल के हमारी बिमारी को पाइंड ओड करने में शक् डॉक्टर और इनादर वे ऐसा असलोजा जो कि गरहों की स्तिती के अनुसार ये पता सके कि जीवन में क्या चीज़े घट सकती हैं और क्या घटना कर सकती है उसकी एक विंडोज क्रियेट हो जाए और वो क्लारीटी आ जाए जितनी चीज़े हमादे बस उपलब्द हो उन के लिए नक्षत्र या अंशो के माद्यम तक जानने की जगह पे सिर्फ उपर से प्लैनेट के कॉम्बिनेशन से की जा सकती है इसका मलब यह है कि इसमें नक्षत्रो अंशो का कोई महतब नहीं है नाड़ी जोतिश के अंदर अंशो का और नक्षत्रो का बहुत महतब है ब् दर्ती पे जितनी भी जीव आत्माय जर्म लेती हैं उनकी कुंड़िया उन्होंने सबकी दर्जित कर रखिये पहले से ही बनाके इसलिए बिगु सहींता का बहुत बड़ा अत्यंत इसका इंपॉर्टेंस है इसलिए उन्होंने बारा राशी बारा भाव 27 नक्षटर नव ग्र है इसलिए बेगु सहीता के अंदर हर पकार की जीव की कुंड़िया इसके अंदर आ जाती है और इसलिए इसकी इंपॉर्ड सस्थी ज्यादा है इट इस ऑल सब्सक्राइब माइशन हम इस पूरी जarणी के अंदर ये जाने की कोशिश करेंगे कि जो प्लैनोंट है वह अप लुत्पन होते हैं उसे हम क्यासे अपनी फलित कर सकते हैं इसके उपर हम बात करेंगे